शायापूर जिले की पुलाएंकला नगर परिशत अध्यक्ष उपाध्यक्ष की चुनाओं में कॉंग्रेस ने 36 साल बाद वापसी करते हुए जीत लिया है शायापूर जिले की तीन नगर परिशत एक नगर पालिका के हुए चुनाओं में शुजालपूर भाजपा का कबज़ा रहा वहीं पर एक नगर परिशत पुलाएंकला पर कॉंग्रेस ने कबज़ा कर लिया है पुलाएंकला 1984 से संग्खा गड़ माना जाता रहा है परन्तु भाजपा के पास बहुमत होते हुए भी नगर परिशत पुलाएंकला पर भाजपा अपना कबज़ा बरकरार रखने में काम्याब नहीं हो पाई और नगर परिशत पुलाएंकला पर कॉंग्रेस ने कबज़ा कर लिया शुक्रवार को हुए चुनाओ में अध्यक्ष उपाध्यक्षपत के लिए पुलाएंकला के सभागार भवन में निर्वाचन प्रक्रिया संपन हुई जिसमें सभी 15 पार्चदों ने भाग लिया कॉंग्रेस समर्थित पवन राजकुमार अध्यक्षपत पर 11 मतों से विज़ाई घोशित हुए बाजपा के पास बहुमत होते हुए भी 4 मत मिले कॉंग्रेस की जीत पर कारिकरताओं ने जम कर जशन मनाया हमने तो बहुत प्रयास किया था कि हमारी बाजपा के आठ लोग है और हम अध्यक्षपत बना लेंगे लेकिन ये कल्यूग आ गया कल्यूग में दौपर के राम नहीं आए प्रेटा के एक रशन आ गये और महा भारत हुआ इस महा भारत में जो जो प्रयोग हो सकते हैं ते वो सबने किये हैं इसलिए हम उसमें असपल रहे हम उनको तोड़ नहीं सके इसलिए हमारी बाजपा हार गई पॉलाय कला से सोहन मरेठ्या की रिपोर्ट